किसी शायर ने कहा है कि तूने चाहा ही नहीं वरना हालात बदल सकते थे, तेरे आंखों के आंसू मेरे आंखों से निकल सकते थे। एक शब्द आपके बच्चे का आईक्यू और प्रेजेंस ऑफ माइंड 100 के स्पीड में दौड़ाने के लिए काफी है। जैसे वर्ड लिखिए काऊ, और बच्चे से पूछिए कि बेटा काऊ मतलब गाय, और काऊ हमें क्या देती है? बच्चा बताता है तो ठीक है, और नहीं तो आप बताइए कि बेटा काऊ हमें काफ देती है, काऊ हमें डंग देती है, काऊ हमें मिल्क देती है। ओके, आज का क्लास आपके बच्चे का ब्रेन आईक्यू इतना डेवलप कर देगा जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगाए होंगे। आज मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा उन पेरेंट्स से, उन स्कूल संचालकों से जो बच्चों को थप्पड़ मारते हैं, डांटते हैं, पनिशमेंट देते हैं, डंडा गिराते हैं। आज से मेरी रिक्वेस्ट है कि बच्चे को मारना नहीं है, डंडा नहीं गिराना है, पनिशमेंट नहीं देना है। क्योंकि बच्चे को डंडा गिराने से, थप्पड़ मारने से, पनिशमेंट देने से बच्चा डर जाता है। जो उसके दिल में बात चल रहा है, जो दिमाग में है, वो आपसे पूछ नहीं पाता है और कमजोर का कमजोर रह जाता है। बच्चे को जब प्यार से पढ़ाइएगा, मोहब्बत से पढ़ाइएगा, तो बच्चा हर चीज़ आपसे पूछेगा, उसकी क्यूरियोसिटी बढ़ जाएगी आपसे कुछ पूछने की, आपसे डरेगा नहीं, आपसे प्यार करने लगेगा। और किसी शायर ने कहा था कि इंसान को ताकत की जरूरत तब पड़ती है जब कुछ गलत करना हो। इंसान को ताकत की जरूरत तब पड़ती है जब कुछ गलत करना हो, वरना दुनिया के हर चीज पाने के लिए मोहब्बत ही काफी है, मोहब्बत ही काफी है। तो बच्चों को मोहब्बत से पढ़ाइए, प्यार से पढ़ाइए, वो सब कुछ सीख जाएगा। और आज का मेरा चैप्टर है, जो मेरा सिलेबस है, ये कंप्लीट मेरा अपना रिसर्च है। इस रिसर्च से बच्चा 100% स्पोकन भी सीखेगा, इंग्लिश में फराटेदार बात भी करेगा और हर चैप्टर पर 100% उसको कमांड हो जाएगा। जैसे आज मैं एक ट्रिक दे रहा हूं, इस तरह का हजारों के संख्या में ट्रिक मेरे साथ है, मेरे पास है। आप मेरे यूट्यूब पर चले आइए या मेरे ऐप पर चले आइए, मैं बाद में बताऊंगा कि मेरा ऐप का नाम क्या है और यूट्यूब का नाम क्या है। ओके गाइस, जैसे अब बच्चा से आपने पूछ दिया है कि काऊ हमें क्या देती है, तो काफ देती है, डंग देती है और मिल्क देती है। अब बच्चे से पूछिए कि बेटा काफ जो है बड़ा होकर ऑक्स हो जाता है, यानी कि बैल हो जाता है, और ऑक्स क्या करता है, तो प्लाऊ करता है। क्या करता है बेटा? प्लाऊ, यानी कि जोतता है। और क्या जोतता है, तो बताइए कि ये फील्ड जोतता है, यानी कि खेत को जोतता है। और खेत में क्या होता है, तो बच्चे को बताइए कि खेत में ग्रेन्स होता है, खेत में फ्रूट्स होता है, खेत में वेजिटेबल्स होता है। और अब ग्रेन्स के नीचे आप डायग्राम बनाइए, दस को डायग्राम बनाइए और दस जो है अनाज का नाम रखिए, जैसे मेज, व्हीट, पेडी, राइस, इस तरह के जो है दस ग्रेन्स का नाम रखिए। फ्रूट्स के नीचे जो है डायग्राम बनाइए और जो है कम से कम दस फ्रूट्स का नाम रखिए, जैसे एप्पल, ऑरेंज, बनाना, इस तरह से बहुत सारे जो है फ्रूट्स का नाम रखिए। कम से कम दस ग्रेन का नाम रखिए, दस फ्रूट्स का नाम रखिए। अब वेजिटेबल्स पर आ जाइए, तो वेजिटेबल्स के नीचे डायग्राम बनाइए और दस जो है वेजिटेबल्स का नाम लिखिए, जैसे पोटैटो, ओनियन, इस तरह के दस गो वेजिटेबल्स का नाम लिखिए। देखिए बच्चे के पास कितना वर्ड मीनिंग हो जाएगा, किससे? सिर्फ काऊ से। मैंने एक दूसरे से कनेक्ट कर दिया है, चैन बना दिया है। ओके, फिर बच्चे से पूछिए कि बेटा डंग से क्या बनता है? डंग माने होता है गोबर। ओके, और डंग से क्या बनता है? तो बच्चे को बताइए कि डंग से बनता है फर्टिलाइजर, यानी कि खाद बनता है। और खाद कहाँ जाता है? तो खाद जो है फील्ड में जाता है। कहाँ जाता है बेटा? बस बगल में फील्ड है, फील्ड में जाता है, यानी कि खेत में जाता है। तो खेत में जब जाता है तो अनाज उपजाऊ होता है, स्ट्रांग होता है। तो एक और वर्ड सीखेगा, क्या चीज? स्ट्रांग। स्ट्रांग माने मजबूत होता है। क्या मजबूत होता है? तो ग्रेन जो है स्ट्रांग होता है, फ्रूट स्ट्रांग होता है, वेजिटेबल स्ट्रांग होता है। ओके, उसके बाद जो है बच्चे से पूछिए कि बेटा मिल्क से क्या-क्या बनता है। ओके, चूंकि मिल्क माने होता है दूध, दूध से क्या-क्या बनता है? तो बच्चा बताएगा कि टी बनता है, कॉफी बनता है, उसके बाद क्या बनता है? कर्ड बनता है, बटर बनता है, और क्या बनता है? घी बनता है, और क्या बनता है बेटा? तो बताइए कि जो है स्वीट्स बनता है। ओके, अब कौन-कौन सा स्वीट्स बनता है? तो यहां पर दस गो जो है डायग्राम खींचिए उसके नीचे और दस गो जो है स्वीट्स का नाम लिखिए। अब बताइए कि बच्चे के आईक्यू डेवलप करेगा नहीं? एकदम हंड्रेड परसेंट काम करेगा। पता है क्यों? क्योंकि हम लोगों ने क्या किया, तो एक लिखा यहां पर काऊ, और काऊ से कनेक्ट कर दिया काफ, डंग, मिल्क, और यहां पर जो है काऊ क्या देती है? तो ऑक्स देती है। ऑक्स क्या करता है? यानी कि काफ जो है बड़ा होकर ऑक्स बन जाता है।
ऑक्स क्या करता है? प्लाऊ करता है। किसको? तो फील्ड को। और फील्ड में क्या होता है? तो ग्रेन्स होता है, दस को ग्रेन्स का नाम लिखिए, ठीक है ना। फ्रूट्स होता है, दस फ्रूट्स का नाम लिखिए। वेजिटेबल्स होता है, दस वेजिटेबल्स का नाम लिखिए। डंग किससे क्या बनता है? तो फर्टिलाइजर बनता है। फर्टिलाइजर जब खेत में जाता है तो अनाज क्या होता है? स्ट्रांग होता है। तो एक दूसरे से कनेक्ट करके हजारों के संख्या में वर्ड जो है बच्चों को डेवलप करा सकते हैं। ओके गाइस, उसके बाद मिल्क, तो मिल्क से क्या बनता है? टी बनता है, कॉफी बनता है, कर्ड बनता है, बटर बनता है, घी बनता है, और क्या बनता है? तो स्वीट्स बनता है। अब यहां पर लिखते जाइए, जोड़ते जाइए। मतलब आप एक वर्ड से हजारों के संख्या में वर्ड बना सकते हैं, जिससे बच्चे का आईक्यू डेवलप कर जाएगा, उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड हंड्रेड के स्पीड में काम करने लगेगा। ओके गाइज, और इस तरह का एक नहीं बल्कि हजारों के संख्या में ट्रिक है मेरे ऐप पर था। और मैंने तो आपको एक वर्ड सिर्फ बताया है। कौन सा वर्ड मैंने बताया गाइज? क्या बताया? एक वर्ड मैंने सिर्फ आप लोग को बताया था गाइज, काऊ। और काऊ पर जो है मैं आप लोग को बताया कि कैसे बच्चे का ब्रेन वर्क करेगा और फास्ट में डंडा नहीं मारना है, थप्पड़ नहीं मारना है, पनिशमेंट नहीं देना है। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, एक बार फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूं स्कूल के शिक्षकों से, डायरेक्टर, प्रिंसिपल, संचालकों से और पेरेंट्स से भी कि बच्चों को मारे नहीं, मोहब्बत से पढ़ाएं, प्यार से पढ़ाएं। प्यार में बहुत ताकत होता है। किसी से प्यार करके देखिए, आपको एहसान हो जाए, आपको एहसास हो जाएगा कि कितना प्यार में ताकत है, कितनी मोहब्बत में ताकत है। अरे मोहब्बत में तो इतनी ताकत है कि जानवर को भी ऐसे बुलाते हैं ना, आह, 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 ती, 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 आओ, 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 तो जानवर भी दौड़े हुए आपके पास चले जाते हैं। इंसान तो बड़ी दूर की चीज है। तो मोहब्बत में विश्वास तो रखिए। क्योंकि किसी शायर ने कहा था, यार मैं मैं भूल जा रहा हूं क्योंकि मैं शायर तो हूं नहीं, किसी शायर ने कहा है कि तूने चाहा ही नहीं वरना हालात बदल सकते थे, तेरे आंखों के आंसू मेरे आंखों से निकल सकते थे, मैं तो खड़ा ही रहा झील की तरह, दरिया बनते तो बहुत दूर तक निकल सकते थे, बहुत दूर तक निकल सकते थे। सही सुन रहे गाइज, मोहब्बत में बहुत ताकत होती है। और घड़ी इशारा कर रही है, कल हम लोग फिर मिलेंगे इसी क्लास में इसी वक्त। तब तक ले लूंगा एक छोटा सा break. Thank you, have nice day.
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.